हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं हमेशा की तरह। दोस्तों मैं पीके मिश्रा आपका, हाँ हाँ आपका ही LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नॉन Food Crops। बेसिकली पिछली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था Major Crops, और आप लोग जानते हैं, आइए देखते हैं एक बार। हम लोगों ने पढ़ा था Major Crops, राइट? और हम लोग जानते हैं Major Crops दो तरह की होती है, एक होती है फूड, Food Crops और दूसरी होती है नॉन Food Crops। और हम जाते हैं Food Crops, जो Food Crops होती है वो दो तरह की होती है, एक होती है ग्रेन्स, ग्रेन्स, ग्रेन्स में हमारा वीट आ गया, राइस आ गया, मिलेट आ गया, और एक होती है food crops, food crops other than grains. तो बेसिकली आज हम लोग यही पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग यही पढ़ने वाले हैं food crops other than grains. Basically ये वो Food Crops हैं जिनका हम खाने के लिए इस्तेमाल तो करते हैं, बट ग्रेन के फॉर्म में उनका इस्तेमाल काफी कम होता है। For example, what are the food crops other than grains? ये हैं हमारे शुगर केन, टी, कॉफी। आप लोग जानते हैं कि टी और कॉफी को हम, आ, as a beverage, beverage crop बोली जाती है, जिनको हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और उसके बाद है oil seeds, and oil seeds की ढेर सारी वैरायटी होती हैं, एंड, uh, ढेर सारी, uh, जैसे ग्राउंड नट हो गया हमारा, सोयाबीन हो गया, इसके बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट आता है हमारा horticulture crops, means fruits and vegetables. तो आज हम फोकस करेंगे नॉन Food Crops में। चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं स्लाइड नंबर 1 पे, एंड हमारा टॉपिक है food crops other than grains. Grains में हम लोगों ने क्या पढ़ा था आपको पता ही है, हम लोगों ने पढ़ा था राइस, वीट, मिलेट्स। मिलेट्स में तीन तरीके के थे मिलेट्स, ज्वार, बाजरा, रागी, है ना। और हम लोगों ने और क्या पढ़ा था, पल्सेस पढ़ा था, वो सारे ग्रेन्स हो गए। आज हम food crops other than grains पढ़ने वाले हैं। आइए फटाफट देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे शुगर केन।
पहले हम लोग टॉपिक को शुगर केन में क्या क्या है इसे पढ़ते हैं, फिर देखते हैं कि किस तरह का इस पर क्वेश्चन बन सकता है हमारे बोर्ड के एग्जाम में या हमारे स्कूल के एग्जाम में, यूटी में किस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, ये फटाफट देखते हैं। सबसे पहले हम पढ़ने वाले शुगर केन। सो बेसिकली एक चीज आप लोग फटाफट देख लीजिए कि नॉन Food Crops में हम लोगों ने क्या क्या देखा। हम लोगों ने देखा, इसको याद करने का बहुत सिंपल सा तरीका है, शुगर केन है, टी है, कॉफी है, राइट। मॉर्निंग में हम लोगों को टी या कॉफी चाहिए होती है, उसमें बिना शुगर के काम चलता नहीं, तो टी कॉफी शुगर हो गया। उसके बाद हमारा हॉर्टिकल्चर में फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हो गया। फ्रूट्स तो ठीक है, ब्रेकफास्ट में कुछ लोग फ्रूट्स भी खाते हैं, राइट, याद करने की ट्रिक है। फ्रूट्स के अलावा क्या बना, वेजिटेबल्स। वेजिटेबल्स को तो बिना ऑयल के हम बना ही नहीं सकते। आप अपने घर में अगर आप नोटिस करेंगे तो बिना वेजिटेबल ऑयल के वेजिटेबल तो बन ही नहीं सकती। आइए देखते हैं, सबसे पहले हम शुगर केन को देखेंगे। तो पहला पॉइंट है हमारा शुगर केन में, शुगर केन क्या है, ये tropical as well as sub tropical crop है। कई बार क्वेश्चन में ये भी पूछता है कि mention what type of crop is that, rabi crop है या खरीफ क्रॉप है, उसके अलावा है ना क्लाइमेटिक कंडीशंस पे बेस्ड है, तो ये ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और भी कई तरीके के होते हैं। तो शुगर केन हमारा ट्रॉपिकल भी है और सब ट्रॉपिकल है। तो ट्रॉपिकल क्रॉप का मतलब क्या होता है, ट्रॉपिकल क्रॉप का मतलब होता है वो क्रॉप जिसको hot weather and humidity, humidity की जरूरत होती है, यानी हॉट एंड ह्यूमिड, राइट, ज्यादा गर्मी की जिसको जरूरत पड़ती है। और जो ट्रॉपिकल क्रॉप्स होती हैं उनके लिए एनुअल जो टेम्परेचर चाहिए होता है above 18 degree Celsius throughout the year चाहिए होता है। इससे कम टेम्परेचर होगा यानी सर्दी होगी तो वो क्रॉप्स, ट्रॉपिकल क्रॉप्स को ग्रोथ में, ट्रॉपिकल क्रॉप्स की ग्रोथ में अगर 18 डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर जाता है तो उनको ग्रोथ में दिक्कत होती है। तो ट्रॉपिकल का मतलब तो ये हो गया hot, hot temperature, hot climate चाहिए होता है। और सब ट्रॉपिकल मतलब सब ट्रॉपिकल क्रॉप वो क्रॉप होती हैं जो कूलर क्लाइमेट को ही टॉलरेट कर लेते हैं, यानी माइनस फाइव डिग्री तक के टेम्परेचर या विंटर में वो ग्रो कर सकती हैं। तो ट्रॉपिकल मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं कि वो ठंड में भी वो क्रॉप ग्रो हो सकती है। आप जानते हैं गन्ना ठंड में भी ग्रो होता है एंड गर्मियों में भी ग्रो होता है, इसलिए ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल दोनों हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहला हमारा ये हो गया। दूसरा, जैसे कि हम हम लोगों ने देखा कि शुगर केन क्या है, ट्रॉपिकल क्रॉप है। तो sugar cane grows well in hot and humid climate. Tropical का मतलब ही होता है hot and humid climate with temperature. कितना टेम्परेचर चाहिए होता है, 21 टू 27 डिग्री सेल्सियस। दोस्तों आप लोगों को आ, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है, स्पेशली ये एग्रीकल्चर वाला जो टॉपिक है कि यार हर हर क्रॉप के लिए अलग तरह का क्लाइमेट चाहिए होता है, सॉइल अलग तरह की चाहिए होती है, मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स होते हैं, इनको याद करने में बहुत दिक्कत होती है, राइट। बट I assure you all कि आप वीडियो में बने रहिए, हम लोग बहुत अच्छी ट्रिक्स शेयर करेंगे जिससे अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको तुरंत, तुरंत ही लर्न हो जाएगा। एंड आप लोग पेन एंड पेपर लेके प्लीज जरूर बैठिए। चलें देखते हैं। तो अब देखिए जैसे ये कह रहा है कि टेम्परेचर, शुगर कोन, शुगर केन को टेम्परेचर कितना चाहिए, 21 टू 27 डिग्री सेल्सियस। यही सेम टेम्परेचर चाहिए होता है किसको, मेज को भी, यानी मेज एंड शुगर केन को सेम टेम्परेचर चाहिए 21 टू 20, uh, 21 टू 27 डिग्री सेल्सियस। याद रख लीजिए मेज एंड शुगर केन दोनों के लिए टेम्परेचर सेम है, टेम्परेचर 21, ठीक है। उसके बाद an annual rainfall between 75 to 100 centimetre. तो ये जो एनुअल रेनफॉल है और क्लाइमेट है, इसके लिए हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है basically non food crops. Non food crops पे हम, मैं एक टेबल लेके आऊंगा, उसमें सारी टेबल में आप लोगों को क्लाइमेट एंड रेनफॉल वगैरह की एक बहुत अच्छी टेबल मिलेगी, जिसे आपको मतलब विद इन नो टाइम आप लोगों को लर्न हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बेसिकली ये हमारा टेम्परेचर हो गया और रेनफॉल हो गया शुगर केन के लिए 75 टू 100 सेंटीमीटर हो गया। आगे बढ़ते हैं। Irrigation, irrigation is required in the regions of low rainfall. जाहिर सी बात है जहां पे रेनफॉल कम होगी वहां पे अदर मोड्स ऑफ इरिगेशन की जरूरत पड़ेगी, कैनल्स हो गया, ट्यूबवेल्स हो गया, पंपिंग सेट्स हो गए, राइट। चौथा हम देखते हैं, it can be grown on on a variety of soil. एक कई तरह की सॉइल पे ग्रो हो सकता है शुगर केन। एंड नीड्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, needs manual labour from sowing to harvesting. देखिए शुगर केन की क्रॉप पहले जो शुगर केन का स्टॉक होता है उसको ऐसे काट लेते हैं, फिर उसको सॉइल में बरी कर देते हैं। जब हम सॉइल में बरी कर देते हैं तो ये देखिए इस तरीके से प्लांट्स निकलने शुरू हो जाते हैं, राइट। और फिर ये शुगर केन बड़ा होकर के इस तरीके से हो जाता है। आइए देखते हैं, can be grown on a variety of soil and needs manual labour from sowing to harvesting. उसके बाद देखते हैं, India is the second largest producer of sugar cane after Brazil. Brazil के बाद पूरी दुनिया में हम दूसरे नंबर पे हैं जहां पे सबसे ज्यादा शुगर को शुगर केन ग्रो करी जाती है। आइए देखते हैं सिक्स्थ पॉइंट क्या है, it is the main source, यानी शुगर केन से हम बनाते क्या क्या हैं। पहला तो चाय कॉफी सुबह सुबह हमें चाहिए होती है, इससे आप सारे लोग परिचित हैं, शुगर। उसके बाद जैगरी से आप सारे लोग परिचित हैं। उसके बाद ये देखिए शुगर का सिरप जिसे मोलेसेस बोलते हैं, और इसके अलावा खांडसारी भी बनती है, खांडसारी, ठीक। तो हमने शुगर देख लिया, गुड़ देख लिया, जैगरी हो गया एंड मोलेसेस, तो ये प्रोडक्ट्स हैं। एंड उसके बाद उसके बाद हमारा सातवां पॉइंट क्या है, major sugar cane, major sugar cane producing states कौन कौन से हैं। तो इसको लर्न करने की एक बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है, इसको पहले मैं क्लीन कर देता हूं।
Major sugar cane producing, producing states हैं हमारे, उसको हम लोग यहाँ मैं लिख देता हूँ, आप लोगों को लर्न करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें हम, इसमें हम लोग हेल्प लेंगे एक उमा, उमा नाम की एक स्टूडेंट हैं आप लोगों जैसी ही, वो हमारी हेल्प करेंगी major sugar cane producing states के नाम को लर्न करने के, लर्न करने में। आइए देखते हैं कैसे उमा हमारी हेल्प कर रही हैं, देखते हैं हम लोग। उमा, वेट, यू ब्रैकेट में हम पी लिखेंगे, ये हो गया उमा। जितने भी स्टेट्स के नाम उसको हम कैपिटल में लिखेंगे, ये ट्रिक है हमारा। हम्म, उमा, उमा का, उमा का घर, ये देखिए जो स्मॉल लेटर में लिख रहे हैं उसका एक अलग रीजन है, बताऊंगा बाद में आप लोगों को। उमा का घर, उमा का घर, हम्म, वेट फिर से लिखना पड़ेगा, हाँ लिखते हैं उमा, उमा का, उमा का, उमा का घर तमिलनाडु, उमा का घर तमिलनाडु, एंड ये कैपिटल में लिख रहा हूं उसके पीछे रीजन अभी आप लोगों को बताता हूं। उमा का घर तमिलनाडु एंड तेलंगाना, तेलंगाना, तेलंगाना में, में है। देखिए ये जो कैपिटल में जो भी, जो भी कैपिटल में लिख-, लिखा गया है वो नेम ऑफ स्टेट्स हैं, जो स्मॉल में लिखा गया वो गैर जरूरी चीजें हैं, उनको हम हटा सकते हैं तो, तो हमारे स्टेट्स के नाम निकल आएंगे। देखिए तो ये जो उमा है, ये मैंने यू लिखा है, ये मैंने एम ए लिखा है, ये के ए है, उमा का घर। अब इसे हम हटा देंगे, घर जो स्मॉल लेटर में वर्ड्स लिखे हुए हैं हम हटा देंगे। तमिलनाडु एंड तेलंगाना में, में और है दोनों स्मॉल में लिखा है, उसको हम कैंसिल कर देंगे क्योंकि गैर जरूरी है। अब देखिए तो हमने क्या देखा, उमा का घर, उमा का घर तमिलनाडु एंड तेलंगाना में है। अब देखिए उमा, अब बी, बीच में मैंने जानबूझ करके पी लिखा हुआ है, ये you for क्या हो गया, उत्तर प्रदेश, यूपी हो गया, एम ए से हो गया महाराष्ट्र, के ए से हो गया कर्नाटका, ये आप लोग जानते हैं, तमिलनाडु एंड से हो गया आंध्र प्रदेश, तेलंगाना से हो गया हमारा तेलंगाना, राइट। लेकिन उमा की फैमिली की खासियत क्या है, इनका घर जरूर तमिलनाडु, तेलंगाना, इनका घर जरूर कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश में है, लेकिन इन, इनके फैमिली की एक खासियत है, इनके पास जितनी भी कार्स हैं यानी जितनी भी गाड़ियां हैं वो एक पर्टिकुलर स्टेट से, पर्टिकुलर स्टेट्स हमारे कौन कौन से हैं? ये पर्टिकुलर स्टेट्स हैं हमारे पंजाब, हरियाणा एंड बिहार। यानी इनके घर किन किन स्टेट्स में है? उमा का घर किन किन स्टेट्स में है? उमा का घर हम लोगों ने देखा कर्नाटका में है, तमिलनाडु में है, आंध्र प्रदेश में है और तेलंगाना में है, राइट। लेकिन ये लोग गाड़ियां किन किन स्टेट्स की इस्तेमाल करते हैं? ये गाड़ियां जो ये ये उमा की फैमिली जो गाड़ियां इस्तेमाल करती है वो इन स्टेट्स में रजिस्टर्ड होती हैं। देखिए एक बार, ये गाड़ियां रजिस्टर्ड होती हैं। आप लोग जानते हैं पंजाब की गाड़ियों पे पीबी लिखा होता है, हरियाणा की गाड़ियों पे एचआर लिखा होता है, राइट। अब अगर आप दोनों स्टेट्स के बाद वाले अल्फाबेट को अगर इस तरीके से बॉक्स में रखें तो क्या निकल के आया? बी आर, राइट। तो उमा की फैमिली किन किन स्टेट्स में रजिस्टर्ड गाड़ियों को इस्तेमाल करती है, आप लोगों ने इजीली देख लिया, पंजाब, हरियाणा और बिहार। इस तरीके से major sugar cane producing states का नाम हम लोगों ने याद कर लिया। चले आगे बढ़ते हैं, राइट। अब जैसे हम लोगों ने देखा, एक बार फिर से देख लें, उमा you for Uttar Pradesh हो गया, मा फॉर महाराष्ट्र हो गया, के उमा का का के फॉर कर्नाटका हो गया, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश आप लोगों ने देख लिया, तेलंगाना देख लिया, उसके बाद हमारा पीबी पीबी हो गया, एचआर हो गया और बिहार हो गया, है ना। चलिए, और आप लोग ये देख सकते हैं कि ये सारा हम लोगों ने समझ लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, इस पे एक इंपॉर्टेंट चीज, क्वेश्चन क्या बन सकता है, इस पे क्वेश्चन क्या, इसमें क्वेश्चन ये बन सकता है कि ये देखिए, अगर point point number two, point number three, point number four and हाँ, इन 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 अगर इन पॉइंट्स को देखें तो हमारा क्या आ गया, climate climate rainfall and soil आ गई कि what kind of climate, rainfall and soil is you know required for sugar cane grow growth and name the major states who produce sugar cane. तो इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, राइट। और उसके बाद ये किस तरह की क्रॉप है, ट्रॉपिकल क्रॉप है और सब ट्रॉपिकल है, सब ट्रॉपिकल क्रॉप है, ये हमने देख लिया, मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स देख लिया, और शुगर केन से क्या क्या बनता है वो हम लोगों ने देखा। चलिए नेक्स्ट हम दूसरी स्लाइड पे चलेंगे। और शुगर केन के बाद दूसरा, शुगर केन भी प्लांटेशन क्रॉप है, आप लोग जानते हैं, टी भी प्लांटेशन क्रॉप है। तो आइए हम लोग देखते हैं टी। टी और कॉफी बेवरेज क्रॉप है। टी में हम लोग क्या देखने वाले हैं, पहले पढ़ लेते हैं फिर देखते हैं क्या क्वेश्चन बनेगा। Tea cultivation is an example of plantation crop, already हम लोग पढ़ चुके हैं इसे।
टाइप्स ऑफ फार्मिंग में पढ़ चुके हैं हम लोग इसे, है ना। दूसरा हमारा पॉइंट क्या है, it is also an important an important beverage crop, we already know this, introduced in India initially by the British. Britishers ने टी को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। तीसरा पॉइंट क्या है हमारा, now most of the tea plantations are, ध्यान दीजिए वर्डिंग पे ध्यान दीजिए, most of the tea plantations are owned by Indians, most not all, most of the tea plantations now are owned by Indians, but not all tea plantations in India are owned by Indians, right. इसके बारे में कभी और चर्चा करेंगे। चलिए अगला टॉपिक देखते हैं। अगेन देखिए अगला पॉइंट हमारा, tea plant tea plant grows well in tropical and sub tropical climate. Tropical and sub tropical climate हम जानते हैं, ट्रॉपिकल क्लाइमेट क्या होता है, हॉट एंड ह्यूमिड होता है। सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट क्लाइमेट क्या होता है, वो कूलर क्लाइमेट होता है, बट इतना भी कूल नहीं होना चाहिए कि आ, मतलब फ्रॉस्ट फ्रॉस्ट जमने लगे लीव्स पे, नहीं तो टी लीव्स हो नहीं पाएंगी। अब देखिए यहाँ पे क्या, किस तरह का क्लाइमेट चाहिए होता है टी को, grows well in tropical and sub tropical climate चाहिए, एंडाउड विद सॉइल कैसी होनी चाहिए, deep and fertile well drained soil, fertile soil होना चाहिए, वेल ड्रेन्ड होना चाहिए, यानी बारिश का पानी जमा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इनकी रूट्स सड़ जाएंगी। तो हमने देखा climate tropical and sub tropical, soil कैसी होनी चाहिए, deep fertile and well drained होनी चाहिए, और सॉइल किस में रिच होनी चाहिए, ह्यूमस एंड ऑर्गेनिक मैटर में। तो किस तरह की सॉइल और क्लाइमेट चाहिए हम लोगों ने देख लिया। उसके बाद अगला हम देखते हैं tea bushes require warm and moist frost free, क्योंकि अगर फ्रॉस्ट इन लीव्स पे देखिए, अगर इन लीव्स पे फ्रॉस्ट जम जाएगी, आप जानते हैं कि वेपर कूल डाउन होकर के अगर फ्रॉस्ट इस पे जमेगी तो लीव्स ही खराब हो जाएंगी, तो फिर हमारा टी लीफ अच्छी क्वालिटी का नहीं बन पाएगा, यानी खराब हो जाएगा। चलिए ठीक है, तो tea bushes require warm and moist frost free climate all through the year. ठीक है, इसको एक बार हम हटाते हैं और देखते हैं कि ये अगर हम ये इन पॉइंट्स पे देखें, point number this and this, है ना, एक एक और point, frequent showers, frequent showers यानी पानी इसको थोड़े थोड़े दिन के इंटरवल पे चाहिए होता है। Evenly distributed over the year ensure continuous growth of tender leaves, यानी थोड़ी थोड़ी बारिश होती रहनी चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा बारिश, बहुत ज्यादा बारिश होगी तो प्लांट्स खराब हो जाएंगे। तो ये तीनों पॉइंट्स अगर हम देखें तो इसमें हमारा क्या क्या कवर हो गया, किस तरह की सॉइल चाहिए और सॉइल कैसी, ह्यूमस में रिच होनी चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर में रिच होनी चाहिए, बुशेस को कैसा warm and moist frost free climate चाहिए और कंटिन्यूअस। तो क्या हो गया, सॉइल हो गई, क्लाइमेट हो गया, किस, और ये भी क्लाइमेट का ही पार्ट है, एंड बेसिकली इसे वेदर भी बोल सकते हो आप, एंड शावर इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड, ये तो तीनों पार्ट हमारा हो गया, क्लाइमेट, सॉइल एंड इरिगेशन का बेसिकली। टी इज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, शुगर, शुगर की तरह, शुगर केन की तरह ही tea is a labour intensive industry, it requires abundant, cheap and skilled, यानी टी लीफ से टी आ, जो प्लक किया जाता है उसको, उसके लिए स्किल की जरूरत होती है और उसके लिए लेबर को, लेबर्स को ट्रेनिंग दी जाती है। अब देखिए इतने बड़े बड़े ट्री प्लांटेशंस हैं, अब हाथ से सारी पत्तियों को प्लक किया जाना है, राइट, तो इसके लिए स्किल्ड और चीप लेबर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आगे हम देखते हैं टी इज प्रोसेस्ड, और सबसे ज़रूरी बात क्या है, जैसे ही प्लक किया गया तो जो टी स्टेट्स होते हैं उन्हीं के आसपास में प्रोसेसिंग भी इनकी की जाती है ताकि इनकी फ्रेशनेस एंड खुशबू बनी रहे। Tea is processed within the tea gardens to restore its freshness, क्योंकि वो अगर ज़्यादा टाइम होगा तो उसकी जो फ्रेशनेस, जो टी लीव्स की ताजगी होती है वो खो जाएगी, मीन्स उसको फिर अच्छा टेस्ट नहीं आएगा या उसकी क्वालिटी रिस्टोर नहीं हो पाएगी। अब हम इसको देखते हैं, पहले इसे मैं क्लीन कर देता हूं, उसके बाद हम देखते हैं मेजर टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं। इसमें मेजर, मेजर ट्री, मैं, मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि आप लोगों को जो स्टेट्स लर्न करने में प्रॉब्लम होती है उस प्रॉब्लम को बिल्कुल आप लोग भूल जाइए, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं उसी प्रॉमिस को फुलफिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हम लोग दो लोगों की हेल्प लेंगे, एक, एक हम लोग सैम की हेल्प लेंगे, दूसरी हम लोग मेघा की हेल्प लेंगे। मेघा और Sam both are the classmates. आपके भी आ, हो सकता है आपके भी किसी क्लासमेट का नाम मेघा हो या और सैम हो। मेघा और सैम आज हमारी हेल्प करेंगे मेजर टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स के नाम को लर्न करने में, राइट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जगह बना लेते हैं। नाउ हाँ चलिए देखते हैं मेजर ट्री, एक बार पढ़ लेते हैं। मेजर टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं हमारे। एक तो आसाम है एंड uh, दूसरा वेस्ट बंगाल है। वेस्ट बंगाल में दो जगहें हैं, दार्जिलिंग एंड जलपाईगुड़ी और तमिलनाडु एंड केरला। तो देखिए कैसे सैम हमारी हेल्प कैसे करने वाले हैं, हम मैं लिखने जा रहा हूं, आप लोग ध्यान दीजिए। As as Sam as Sam went went to West Bengal West Bengal to take to take tea. देखिए जैसे मैंने बताया कि ये जो जो स्मॉल लेटर में वर्ड्स लिखे जाते हैं वो अननेसेसरी वर्ड्स होते हैं जिनकी केवल हम हेल्प लेते हैं इनको लर्न करने में और इनको हम हटा देंगे, बट जो कैपिटल में लिखे हैं वो हमारी हेल्प करेंगे। तो इसको हम अगर क्रॉस कर दें तो देखो हमारे पास क्या क्या बचा। हमारे पास बचा एज सैम। एज सैम को अगर आप अब देखें तो क्या हो गया, आसाम, वेस्ट बंगाल, Tamil Nadu and Kerala. तो हमने क्या ट्रिक बनाई, आप लोग चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ट्रिक हमारी ये है, as Sam went to West Bengal to take tea. Sam को चाय की इतनी तलब लगी कि वो वेस्ट बंगाल चला गया, राइट, टू टेक टी। चलिए, आई होप आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया है। नेक्स्ट, अच्छा हाँ, ये, ये क्या है, major, major tea producing states हैं, आसाम और वेस्ट बंगाल, ठीक है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, आसाम वेस्ट बंगाल। और ये जो हमारा वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल में दो जगहें हैं, दार्जिलिंग एंड जलपाईगुड़ी। अगर ये नाम आपको लर्न करने में दिक्कत हो रही है तो इसका भी एक आसान तरीका है, ये देखते हैं, दार्जिलिंग एंड जलपाईगुड़ी। तो देखिए दार्जिलिंग का अगर हम दर्जी ले लें, दर्जी, दर्जी जो हम लोगों को कपड़े, हम लोगों के कपड़े सिलता है, राइट, दर्जी, दर्जी यहां पे हम लोगों के कपड़े नहीं सिलेगा, दर्जी यहां पे जलपरी के कपड़े सिलेगा। जलपरी, देखिए हम जलपाईगुड़ी को, जलपाईगुड़ी को हम जलपरी बना देते हैं थोड़े समय के लिए, उतने से याद आ जाए, हमें हिंट मिल जाएगी। जल, जलपाईगुड़ी है ना, तो इसमें हम क्या करेंगे, जलपाईगुड़ी है तो इसमें हम आईजीयू, आईजीयू को हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, क्या बन जाएगा, जलपरी, जलपरी। यहां पे दर्जी जो है, दर्जी जो है जलपरी के कपड़े सिलेगा, तो वेस्ट बंगाल के जलपाईगुड़ी एंड दार्जिलिंग आपको अपने आप याद हो जाएंगे, राइट। अगर ये ट्रिक्स आपको पसंद आ रही हैं, आपको लग रहा है कि कुछ आपकी हेल्प हो पा रही है, प्लीज सब्सक्राइब द चैनल। चलिए दूसरा, एक तो हम लोगों ने इन, इनकी हेल्प ली एस सैम की, हम दूसरा Megha, now Megha is going to help us to learn major tea states. तो ये हो गया tea producing states. Apart from these Himachal Pradesh, ये मेजर नहीं है, माइनर है, इनको भी हम कैसे लर्न करते हैं, यहाँ पे हम लोग मेघा की हेल्प लेंगे। मेघा हमारी कैसे हेल्प करेगी देखते हैं, ये ट्रिक को हम लिख, लिखते हैं। मेघा, अगेन हम लोग जितने स्टेट्स के नेम होते हैं कैपिटल में लिखते हैं हमेशा की तरह, और जो गैर जरूरी होंगे उनको हम स्मॉल में लिखेंगे। मेघा, मेघा ट्राइड, ध्यान दीजिए आप लोग प्लीज, मेघा ट्राइड, ईडी चूंकि गैर जरूरी है उसे हम स्मॉल में लिखेंगे। Megha tried, Megha tried to go to HP यानी Himachal Pradesh, and Megha tried to go to HP and UK to take tea, to take tea. आप लोग यहां पे ध्यान दीजिए, मैंने बोला हुआ है कि जितने भी स्मॉल लेटर में वर्ड्स लिखे जाएंगे वो गैर जरूरी हैं, जो कैपिटल में लिखे जाएंगे वही हमारे स्टेट्स हैं। तो ध्यान दीजिए, अब गैर जरूरी वर्ड्स को हटा देते हैं, ईडी हट जाएगा स्मॉल में है, टू हटेगा स्मॉल में है, गो हटेगा, ये भी हटेगा, एंड ये भी टू हटेगा और टेक टी भी हटेगा। अब हमारे पास क्या बचा, मेघा। मेघा स्टैंड्स, जिस तरीके से सैम कहाँ गया था? वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल गया था, और टेक में हमारा आ गया था तमिलनाडु एंड केरला आ गया था, है ना। अब देखिए मेघा कहाँ जा रही है? Megha try to go to HP, Himachal Pradesh, Andhra Pradesh and Uttarakhand. तो मेघा मीन्स मेघालय, मेघालय हो गया, try T R I I hope Tripura याद आ जाएगा आपको, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया एंड उत्तराखंड हो गया। चलिए हम लोगों ने ये भी लर्न किया, आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट इसकी ले लीजिए। नेक्स्ट अब हम लोग करते हैं, in 2018 India was the second largest producer of tea. ये जो एनसीईआरटी में लेटेस्ट जो फिगर दिया गया है 2018 का ही है, तो आप लोग 2018 का ही करिए। बेसिकली चाइना हमसे आगे था टी के प्रोडक्शन में, तो हमारा ये हो, हो ही गया अपार्ट फ्रॉम दी, है ना। ठीक है, चलिए now will move to the next slide and next slide talks about coffee. ये टू मेन बेवरेज क्रॉप्स हैं हमारी, टी एंड कॉफी। तो टी हम लोगों ने कर लिया, नाउ अब हम लोग टी चाय पी लिया, अब हम लोग कॉफी पियेंगे। चलिए कॉफी शुरू करते हैं। Indian coffee is known in the world for its good qualities. वाह ग्रेट, चाइना का सामान पूरी दुनिया में बदनाम है for its worst quality and हम लोग मशहूर हैं अच्छी क्वालिटी की कॉफी के लिए। आइए देखते हैं। और जहां तक क्वेश्चन की बात है, जैसे हम लोगों ने अभी टी का पढ़ा है तो सॉइल हो गया, क्लाइमेट हो गया, मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स आप लोगों को आ, सैम ने और मेघा ने लर्न करा ही दिया है ना। आइए कॉफी में देखते हैं। हम लोग पहला पॉइंट देख लिया। दूसरा देखिए, the Arabica variety initially brought from Yemen. Yemen एक अरेबियन कंट्री है, तो the Arabica variety initially brought from Yemen is produced in the country. हमारी कंट्री में किस वेराइटी की क्रॉप की, किस वेराइटी की कॉफी की प्लांटेशन की जाती है? अरेबिका। अगर आपको अरेबिका नाम याद करने में कोई चैलेंज है तो उसका बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन यहाँ पे अवेलेबल है। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम यमन, जहां से कॉफी हमारे यहाँ आई, ये रहा यमन। यमन के पास में ही आप लोग सऊदी अरेबिया के नाम से परिचित हैं, राइट। ये देखिए रहा सऊदी अरेबिया, ठीक है। अब देखिए करना कुछ नहीं आपको, अरेबिया आपको ऑलरेडी आता है, इसमें से सी आप हटा दो। देखिए अरेबिया लिखो आप, अरेबिया, अरेबिया, अब अरेबिया, यहां पे मैंने सी नहीं लिखा, अगर सी लिख दो तो क्या हो जाएगा? अरेबिका। तो सी हटा दो, अरेबिका में से सी हटा दो, बेसिकली सऊदी अरेबिया का अरेबिया उठा के लिख दो बस। तो कौन सी वेराइटी होगी? अरेबिया वेराइटी, यानी अरेबिका वेराइटी फ्रॉम, ये भी आपको लर्न हो गया। This variety is in great demand all over the world, और हमारे यहां अच्छी होती है, इट्स गुड, राइट। अब देखते हैं, ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कॉफी कहां कहां ग्रो होती है, एंड इसको भी हम लर्न करने की ट्रिक शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। देखते हैं, initially cultivation was introduced on the Baba Budan hills.
शुरू शुरू में कहाँ पे कॉफ़ी की प्लांटेशन की जाती थी? बाबा बुडान हिल्स। इसको याद करने का बहुत ही सिंपल ट्रिक है। देखिए बाबा बुडान हिल्स कैसे याद कर सकते हैं हम लोग? बाबा है, बाबा बुडान हिल्स, इसको हम कर सकते हैं। यहां पे देखिए, हाय बाबू, हाय बाबू, ठीक है, हाय बाबू कैसे हुआ? हिल्स का क्या हो गया? हाय, हिल्स का हमने हाय ले लिया, बी ए से बाबा हो गया, अबू से बुडान हो गया। हाय बाबू, घर में छोटे बच्चों को बाबू बोलते हैं ना, हाय बाबू, हाय मीन्स हिल्स हो गया, बा मीन्स बाबा हो गया, बू मीन्स बुडान हो गया, तो बाबा बुडान हिल्स। इस तरीके से आप हाय बाबू के हिल्स से बाबा बुडान हिल्स आप लोग याद कर सकते हैं। अब अगला आता है एंड इवन टुडे, मतलब कॉफी का जो प्लांटेशन होता था बाबा बुडान हिल्स में होता था, और आज भी नीलगिरी हिल्स तक ही लिमिटेड है। नीलगिरी हिल्स, ये जो हिल्स है ये तीन स्टेट्स में फैली हुई है, कर्नाटका में, केरला में और तमिलनाडु में। देखिए even today its cultivation is confined to Nilgiris in, ये जो नीलगिरी हिल है ये तीन स्टेट्स में फैली हुई है, कर्नाटका, केरला एंड तमिलनाडु। तो इसको अगर तीन स्टेट्स का नाम आप याद, पहला तो क्या हो गया हाय बाबू, यानी hilly area, hills of Baba Budan, एक तो ये हो गया, पहले होती थी, अब कहां है नीलगिरी हिल्स, तीन स्टेट्स में पहली है, कर्नाटका, तमिलनाडु और केरला। आप लोग टी के के की पैंट जिप से परिचित होंगे, T K K, T K K Karnataka leading producer है, इसको आप लोग याद रखिए, T K K Karnataka, Kerala and Tamil Nadu, इस तरीके से आप लोग याद कर सकते हैं। टी के के की जिप होती है ना, जिप, टी के के बहुत मशहूर ब्रांड है, तो इस तरीके से हम लर्न कर सकते हैं। और एक ट्रिक और है इसको लर्न करने के, अगर आप लोग चाहें तो इसको ऐसा भी याद कर सकते हैं। हम लोगों ने ये देखिए, तमिलनाडु का टी ए ले लीजिए, केरला का के ई ले लीजिए, टेक, अब यहाँ पर थोड़ा सा ऑड है बट लर्निंग के लिए हम ले सकते हैं, take car, K A R, take car to to Nilgiri, take car to Nilgiri. हालांकि नीलगिरी कैपिटल नहीं लिखना चाहिए क्योंकि ये भी इस आंसर का पार्ट है। तो उसमें गैर जरूरी कौन सा हो गया, टू हटा दो, अब क्या बचा, टेक। लेकिन याद रखना कर्नाटका जो है लीडिंग प्रोड्यूसर है, टी ए तमिलनाडु हो गया, के ई केरला हो गया, कार कर्नाटका हो गया, नीलगिरी हो गया। Take car, take car to Nilgiri, ये भी तरीका है लर्न करने का, है ना। चलिए आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है, मजा भी आ रहा है लर्न करने में। एंड अब देख लेते हैं, ये देखिए ये कॉफी के प्लांट्स हैं, बचपने में ऐसे होते हैं जब छोटे होते हैं। एंड ये कॉफी के फ्रूट है, कॉफी का फ्रूट, फिर ये ड्राई किया जाता है, उसके बाद वी गेट दिस, हमें फिर कॉफी बीन्स मिल जाती हैं, ये कॉफी बीन्स हैं हमारी। एंड उसके बाद Coffee wait, coffee beans तो आप लोग क्लियरली दिख ही रहे। उसके बाद तो every morning depending on our taste, सब few people few prefer, some people prefer coffee, some prefer tea, right. तो you, you people are, are very much aware of it, तो वहाँ पे मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हम लोगों ने कॉफ़ी देखा, कॉफ़ी पे भी देखिए, कॉफ़ी में बेसिकली, अ, इसमें ये यही आ सकता है कि भाई मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट आ सकता है, कौन सी वेराइटी है ये आ सकता है, और बेवरेज क्रॉप है ही है, आप लोग जानते ही हैं, इसमें कोई आई, आई होप हमें आगे बढ़ना चाहिए। चलिए नेक्स्ट हमारा है ऑयल सीड्स। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि घर में अगर ऑयल ना हो तो सब्जी बनी नहीं सकती। आप अपने मम्मा से या अपनी मेड से जो भी आपके यहाँ खाना बनाते हैं, कभी-कभी आप भी इंटरेस्ट लीजिए, खाना बनाइए अपने पेरेंट्स के लिए, आपको अच्छा लगेगा, उनको भी बहुत अच्छा लगेगा। चलिए, सो अगर वेजिटेबल ऑयल नहीं है तो उसके बिना तो सब्जी बनी नहीं सकती, राइट। तो आइए पढ़ते हैं। बेसिकली वेजिटेबल ऑयल हमारे खाने का एक बहुत ही जरूरी इंग्रेडिएंट है। आइए देखते हैं oil seeds, right, oil seeds. In 2018 India was the second largest producer of groundnut, basically मूंगफली। चाइना नंबर 1 पे है था, टू थाउ-, अभी 2018 की बात हो रही है, आज से 5 साल पहले की। तो सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर था इंडिया ग्राउंडनट यानी मूंगफली का। उसके बाद दूसरा आता है हमारा रेप सीड। दो चीजें बड़ा सिमिलर दिखती हैं, रेप सीड और ये देखिए, ये देखिए ये रेप सीड होता है, ये ब्लैक होता है, और जो सरसों का सीड होता है हल्का सा ब्राउनिश रेड होता है। जो मस्टर्ड होता है वो ब्राउनिश रेड होता है, और जो रेप सीड होता है वो ब्लैक होता है। साइज दोनों की सेम होती है। तो क्या करा, in rape seed production India was third, ground, groundnut में सेकंड थे हम लोग 2018 में, और रेप सीड के प्रोडक्शन में जो कि ये रहा, इसके प्रोडक्शन हम लोग थर्ड लार्जेस्ट थे कनाडा और चाइना के बाद। कनाडा नंबर 1 पे होगा और चाइना नंबर 2 पे होगा और हम नंबर 3 पे। सो ग्राउंडनट में सेकेंड, रेप सीड में third. Different oil seeds are grown covering, ये, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए आप लोग। Different oil seeds are grown covering approximately 12% of the total cropped area, यानी हमारी कंट्री में जितने एरिया पे पूरे, सपोज, सपोज एक एग्जांपल से समझते हैं, अगर मान लीजिए हंड्रेड, हंड्रेड हेक्टेयर है, 100 हेक्टेयर है क्रॉप्ड एरिया, 100 हेक्टेयर है, 100 हेक्टेयर है क्रॉप्ड एरिया, तो उस पे 12 हेक्टेयर पे ऑयल सीड्स ग्रो करे जाते हैं, which underlines the importance of oil seeds in our kitchens, in our diet. चलिए दूसरा, main oil seed producing Main oil seeds produced in India are, कौन कौन से ऑयल सीड्स हैं? ग्राउंडनट है, सनफ्लावर है, सिसमी है, एंड उसके बाद कैस्टर है, और देखिए आइए क्या क्या है, सनफ्लावर है, ग्राउंडनट हो गया, मस्टर्ड हो गया, कोकोनट भी है, सिसमम है, सोयाबीन है, कैस्टर है, कॉटन सीड भी होता है। कॉटन सीड आप लोग ये देख सकते हैं, कॉटन सीड, एक कॉटन सीड, इससे भी ऑयल निकलता है। लिनसीड हो गया, जिसे फ्लैक्स सीड, लिनसीड हो गया। लिनसीड बेसिकली नेक्स्ट स्लाइड में ही लगता है मुझे, आइए देख लेते हैं लिनसीड। चलिए अभी वहां पहुंचेंगे तब देख लेंगे, है ना। तो इसको सनफ्लावर आप लोग जानते ही हैं, सनफ्लावर ये रहा, है ना, कॉटन सीड ये रहा, और ये आपका सिसमी। सिसमम दो तरह का होता है, एक वाइट होता है और एक ब्लैक होता है। हमारे north India specially UP Bihar में तो मकर संक्रांति के टाइम पे लड्डू बनते हैं इनके, सिसमी यानी तिल के लड्डू बनते हैं, और तिल एंड जैगरी को मिला के लड्डू बनते हैं। यूपी बिहार वाले फ्रेंड्स जानते होंगे इस चीज़ का। और तिल पट्टी भी मिलती है, I think even in Delhi and cities like Mumbai metros में भी मिलते हैं तिल पट्टी, यानी गुड़ के साथ उसे जमा दिया जाता है, वो पैकेट में बंद करके बेचते हैं। तो ये बहुत ही तिल, ये इनमें बहुत ही हर्बल प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसकी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या है। हाँ, अगर अगर आप लोग ऑयल सीड्स के नाम याद करना चाहते हैं तो इसके ये ना एक बहुत ही आ, ये जो जिस पीडीएफ से हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, ये पीडीएफ आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगी एंड आप उसे डाउनलोड करके एज अ नोट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी ट्रिक भी है, इसमें लिखा है cocoson must cast lincote sesamum for soya ground. ये बेसिकली ये इस लाइन से आपको हेल्प मिल सकती है तो कि जितने भी ऑयल सीड है इंपॉर्टेंस इंडिया में आप लर्न कर सकते हैं। वैसे पाँच छः लर्न कर लीजिए, काफ़ी इतना। अगला हम देखते हैं मोस्ट ऑफ दीज, अच्छा ये जो ऑयल सीड्स हैं ये एडिबल हैं ज़्यादातर। कैस्टर ऑयल हम लोग आ, आ, नहीं खाते हैं, एडिबल हैं and used as cooking medium, ज़्यादातर खाना बनाने सब्जी बनाने के आ, काम में इस्तेमाल में आती हैं, या पूड़ी और पराठा भी लोग बनाते होंगे, यूपी बिहार वाले जानते हैं इस चीज़ को। However some of these are also used as raw material. ये जो ऑयल ऑयल सीड्स हैं ये इंडस्ट्रीज में भी एज ए रॉ मटेरियल इस्तेमाल किए जाते हैं। किन किन इंडस्ट्रीज में? सोप, साबुन जिसे आप सुबह सुबह नहाते हो, सोप हो गया, कॉस्मेटिक हो गया, राइट, कॉस्मेटिक आप लोग जानते हैं, सोप हो गया, कॉस्मेटिक हो गया, मरहम, ऑइंटमेंट। तो इसको अगर आप बेसिकली हम लोग क्या ऑयल सीड के क्या क्या यूजेस हैं, हम लोगों ने देखा कि एज अ कुकिंग मीडियम इस्तेमाल होता है, edible oil as a cooking medium, या कॉस्मेटिक में इस्तेमाल होता है, ऑइंटमेंट बनता है, या और क्या बनता है, सोप। तो अगर आपको ये याद करने में दिक्कत है, छोटी सी ट्रिक आप लोग लगा सकते हैं।
कि ऑयल सीड के क्या क्या इस्तेमाल होते हैं। तो देखिए एक तो हो गया सोप, सोप आपको याद ही रहेगा, सुबह सुबह आप रोज नहाते हैं सोप से। सोप कॉइन, सोप कॉइन आप ये बना लीजिए, आपको याद हो जाएगा कि एज अ कुकिंग मीडियम के अलावा और क्या क्या इस्तेमाल है। देखिए सोप हो गया, जो पहले हम लोग देखा कॉइन, सी ओ से आप लोगों को कॉस्मेटिक याद आ जाएगा। ऑइंटमेंट, ऑइंटमेंट होता है तो ओ I N तक याद आएगा, उसके बाद आप ऑइंटमेंट लिख ही लेंगे, ऑइंटमेंट यानी मरहम हिंदी में बोलते हैं। सो सोप कॉइन आप लोग याद कर लीजिए, इससे आपको पता चल जाएगा कि ऑयल सीड के क्या क्या इस्तेमाल हैं। नेक्स्ट हो गया हमारा मोस्ट ऑफ दीज, ये हम लोगों ने कर लिया। Groundnut is a kharif crop. Kharif season में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करी जाती है, मैंने जो क्रॉपिंग पैटर्न पे वीडियो बनाई है उसमें बहुत अच्छी ट्रिक मैंने शेयर करी है। पीएम जो सोया कॉट पर बाजू में तुम ग्राउंड नट खाओ, आप उस वीडियो को देखें और इस ये ट्रिक बहुत ही हेल्पफुल होगी, आपको सिर दर्द नहीं होगा, दो मिनट में खड़ा से आप लर्न कर लेंगे। चलिए, तो groundnut is a kharif crop and accounts for, ये इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, accounts for about half of the major oil seeds produced. यानी जितनी ऑयल सीड प्रोड्यूस होती हैं वो सारी एक तरफ, ग्राउंड नट एक तरफ, यानी मूंगफली का तेल हम ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है, तो इस पर ध्यान देने की जरूरत है, ये एग्जाम में आ सकता है। तो ये हम लोगों ने देख लिया। Now will move to the next slide, and next slide हमारी बात करती है इसी के बारे में, क्योंकि अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग क्या देखने वाले हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान दीजिए प्लीज। गुजरात किसकी बात कर रहे थे हम लोग, मूंगफली की बात कर रहे थे, ग्राउंड नट की। Gujarat was the largest producer of groundnut followed by Rajasthan and Tamil Nadu. ध्यान दे, देखिए गुजरात अगर इंडिया का मैप सामने रखिए तो आपको राजस्थान ऊपर दिखेगा लेफ्ट हैंड पे, उसके नीचे गुजरात। तो गुजरात और राजस्थान में क्या हो गया, मूंगफली सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा गुजरात में होती है, सेकंड नंबर पे राजस्थान पे। साउथ में केवल एक ही स्टेट है जहां पे मूंगफली होती है, वो क्या है, तमिलनाडु। बस इसको ऐसे याद रख सकते हैं। यानी इंडिया के थ्री मेजर स्टेट्स हैं, three groundnut producing major states हैं, गुजरात, राजस्थान एंड तमिलनाडु। ये उन्नीस बीस का फिगर है। नाउ अब हम देखते हैं linseed, linseed and mustard, linseed and mustard, linseed ये रहा अपना, लिनसीड ये रहा अपना, ये सीड है, ये भी सीड है, दो कलर के होते हैं। और ये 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 फ्लावर है, ये देखिए इसमें फ्रूट होता है, बेसिकली सीड होता है, फ्रूट नहीं। लिनसीड हो गया। और जो हम लोग पढ़ रहे थे उसको आ, सिस्मम, सिस्मम देख लीजिए, सिस्मम आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए ये सिस्मम ये रहा, ये सिस्मम देखिए, सिस्मम का फील्ड है, ब्लैक और व्हाइट दोनों तरह की होती है सिस्मम। और इस सिस्मम का ये फ्लावर है, क्लोजर लुक से आप लोग देख सकते हैं, है ना। और ये कैस्टर, ये देखिए ये कैस्टर सीड है, और ये कैस्टर का ये देखिए फ्लावर फ्रूट है जिसमें से ये सीड निकलता है, और ये कैस्टर की लीव्स हैं।
एंड, uh, ये काफ़ी इसके आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज होती हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। आइए इसे देख लेते हैं। Castor seeds is grown both rabi and kharif. देखिए दो चीजें हैं, जैसे सिसमम, सिसमम और कैस्टर, ध्यान दीजिए कैस्टर और सिसमम दो ऑयल सीड्स हैं जो राबी और खारिफ दोनों में होते हैं। सिसमम खारिफ में तो हमारी तरफ होती है नॉर्थ इंडिया में, and rabi crop south India में। हमारे यहाँ, हमारे यहाँ खारिफ में होती है सिसमम, सफेद तिल और काला तिल सिसमम, राइट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। हमारा नेक्स्ट अब है, नेक्स्ट कौन सा है, हॉर्टिकल्चर आ गया हमारा। नेक्स्ट आ गया horticulture. Horticulture means fruits and vegetables. आइए देखते हैं तो हॉर्टिकल्चर में क्या क्या है हमारा। क्वेश्चन बहुत ही आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं, जो भी स्लाइड में है आप हर पॉइंट को पढ़ेंगे बहुत ही क्लियर कि मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन सा है, सॉइल कैसी चाहिए, क्लाइमेट कैसी होनी चाहिए, रेनफॉल कितना चाहिए, बहुत सिंपल है, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। हॉर्टिकल्चर मीन्स समझ लीजिए, हॉर्टिकल्चर का मतलब ही होता है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। चलिए देखते हैं पहला, <clears throat> In 2018, India was the second largest producer of fruits and vegetables in the world after China. China पहले नंबर पे है। अब हमको इसके, अब हमको पहले नंबर पे आना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि now we are the most populous country in the world, इसलिए हमको अपना वेजिटेबल और फ्रूट्स का भी प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा। चलिए नाउ इंडिया में देखिए, India is the producer of tropical and temperate. Tropical और टेम्परेट दोनों तरह के फ्रूट होते हैं। अब देखिए मैंगोज एंड ग्रेप्स, देखिए मैंगोज और ग्रेप्स कहां कहां होते हैं, इसको लर्न करने की बहुत ही आसान ट्रिक है। आप लोग जानते हैं आंध्र प्रदेश स्टेट से ही बना तेलंगाना, राइट। और mangoes and grapes producing state same है। देखिए मैंगोज में महाराष्ट्र नंबर वन पे है, नंबर टू पे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, और ग्रेप्स में आंध्र प्रदेश नंबर वन पे है, तेलंगाना दूसरे नंबर पे है और महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र तेलंगाना आंध्र प्रदेश याद कर लीजिए। बट इतना ध्यान में रखिए मैंगोज में महाराष्ट्र नंबर वन पे है और ग्रेप्स में आंध्र प्रदेश नंबर वन पे है, ठीक है। और आंध्र प्रदेश से निकल के बना था तेलंगाना, तो इस तरीके से याद रख सकते हैं, राइट। ठीक है, आप देख सकते हैं मैंगोज में महाराष्ट्र नंबर वन पे, ग्रेप्स में आंध्र प्रदेश नंबर वन पे। देखो मैंगोज में महाराष्ट्र नंबर वन पे है, लेकिन ग्रेप्स में, ग्रेप्स में और है ना, ग्रेप्स में महाराष्ट्र लास्ट में है। चलिए, और सबसे आसान याद रखना रहेगा आपको पाइनएप्पल। पाइनएप्पल हमारे कंट्री में केवल एक जगह होता है, दैट इज मेघालय। पाइनएप्पल ये रहा भैया, पाइनएप्पल का फ्रूट आप लोग खूब एंजॉय करते होंगे, और यहाँ पाइनएप्पल का ये फील्ड देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है। चलिए मैंगोज आप लोग जानते हैं, इसलिए हम आ, मैंने इसमें स्लाइड में नहीं इसको इंक्लूड किया। ऑरेंजेस आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं, विटामिन सी का सोर्स है। ऑरेंजेस नाग नागपुर के ऑरेंजेस फेमस है, नागपुर और चेरापूंजी, अगेन मेघालय। बेसिकली मेघालय में दो फ्रूट, मेघालय के दो फ्रूट फेमस हैं, क्या क्या? एक तो ऑरेंजेस और दूसरा दोनों साइट्रस फ्रूट है। ऑरेंजेस एंड पाइनएप्पल मेघालय, ये मेघालय में चेरापूंजी में होता है, है ना। आइए बनाना देख लेते हैं। बनाना यार, बनाना को लर्न करना बहुत ही आसान है। बनाना, बनाना हम कैसे, बनाना से हाथ में पकड़ते हैं, पील छीलते हैं। अब माइक, जैसे माइक मुंह के सामने लगाते हैं वैसे मुंह के सामने हम एक बाइट हम काट लेते हैं, उसके बाद मुंह के साथ ऐसे ऐसे लगा के रखते हैं जैसे माइक में बोल रहे हो। तो बनाना को लर्न करने के लिए हम माइक की हेल्प लेंगे। और बनाना हम माता जी को, यानी अभी नवरात्रि का टाइम चल रहा है, माँ दुर्गा को या जो भी हमारे देवी देवता हों, बेसिकली माता मैं इसलिए यूज कर रहा हूँ चूंकि स्टेट्स के नाम लर्न हो जाएंगे आपको। तो देखिए बनाना कैसे लर्न करेंगे हम, Mike, M I K E, Mike, Mike Tyson, M I K E. देखिए माइक, देखिए M I K E, M I K E, K E से हो गया केरला। याद रखिए, लेकिन इतना याद रखना कि बनाना का मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट क्या है, केरला, और दूसरे नंबर पे है मिजोरम। तो मिजोरम का एम आई ले लिया, केरला का के ई, माइक, माइक हो गया। और महाराष्ट्र का और तमिलनाडु का, लेकिन इस माता में ना थोड़ा सा याद रखना, मध्य प्रदेश से आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। माता, इसमें एच लिख देना, माता, टी ए से हो गया तमिलनाडु। बनाना हम माता को ऑफर करते हैं, राइट। और माइक, माइक माता याद रखिए, बनाना का मतलब हो गया माइक माता, बट इतना याद रखिएगा बनाना केरला में, केरला में सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। माइक माता से हमारा बनाना याद हो गया हमको। चलिए याद रखिएगा लीची केवल बिहार में होता है, बिहार केवल बिहार में नहीं, मतलब लीची बिहार, लीची बिहार जो है लीची का you know major producing state है। और गुआवा, इलाहाबादी अमरूद पूरी दुनिया में फेमस है, तो जाहिर सी बात है उत्तर प्रदेश हो गया। उसके बाद पाइनएप्पल आप लोगों ने देख ही लिया था। हाँ ये देख लेते हैं लास्ट वाला काफी मशहूर है। देखिए जहां तक एप्पल की बात आती है, आप लोग जानते हैं एप्पल हमारी कंट्री में एप्पल के मेजर स्टेट्स एप्पल के प्रोड्यूसिंग हो गए, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश हो गया। Apple, pears, apricots and walnut. Walnut क्या है? ब्रेन फूड है, ब्रेन फूड जम्मू कश्मीर से आता है, right, in great demand all over the world. So basically apples, pears, apricot and walnut, इसको भी लर्न करने की एक ट्रिक है, अगर आप लोग चाहें तो इसे ऐसे लर्न कर सकते हैं। देखिए एप्पल, एप्पल क्या होता है? ए पी पी, राइट। ये बाद वाला पी जो हो गया, हो गया पेयर के लिए, पी से पेयर निकल आया और यहाँ पे ए से एप्रिकॉट निकल आएगा। हालांकि आप लोगों को इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन मुझे लगा कि बोल देता हूं, हो सकता है किसी की हेल्प हो ही जाए। एप्पल का ऐप लिख लीजिए मोबाइल में, आज आप लोगों के, हम लोगों के सभी के मोबाइल में ऐप बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐप लिखा हमने। इस ए ने हेल्प कर दी हमारी एप्रिकॉट को लर्न करने में, इस पी ने हेल्प कर दी पेयर को। वॉलनट ब्रेन फूड होता है, we all know and we all eat, right, for healthy brain. तो देख लेते हैं, ये हम लोगों ने देख लिया। देखिए ये लीची हो गया, आप लोग मार्केट में देखते हो गर्मियों में बारिश के सीजन में लीची। और ये हो गया apricot, as a dry fruit हम लोग इस्तेमाल करते हैं, घरों में खाते हैं। और ये होगा हमारा वॉलनट। वॉलनट ये इसी ग्रीन कोट के अंदर होता है, इसको हम फोड़ के निकालते हैं, फिर इसके अंदर इसको भी फोड़ना होता है, देन वी गेट वॉलनट. और ये पेयर आप लोग जानते ही हैं।
आई होप दोस्तों आप लोगों को समझ में आ रहा है और आप लोगों ने ये सेशन एंजॉय किया है ना। आज के लिए इतना ही। Keep learning, keep growing, thank you so much.